हेलो स्टूडेंट्स, class 12 के मैथ्स के फोर्थ चैप्टर में आपका स्वागत है। आज की वीडियो में हम लोग determinants का NCERT का फिफ्थ एक्सरसाइज सॉल्व करेंगे, जो कि आपके नए सिलेबस के अकॉर्डिंग होगा। ठीक है, सिलेबस आपका चेंज हुआ है तो उसके अकॉर्डिंग फिफ्थ एक्सरसाइज हम लोग सॉल्व करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, examine the consistency of the system of equation. हमें consistency चेक करनी है सिस्टम ऑफ इक्वेशंस की। ठीक है, तो ज़्यादा कुछ करना नहीं रहता है। देखिए हम लोग यहाँ पे एक मैट्रिक्स बनाते हैं ए, देखिएगा ध्यान से कैसे चेक करेंगे ये जो सिस्टम ऑफ इक्वेशन है वो consistent है कि नहीं है। यहाँ पे हम लोग एक मैट्रिक्स बनाएंगे, इसमें जो पहला वाला कॉलम होगा वो एक्स का होगा, दूसरा वाला होगा वाई का। अभी देखिए इस एक्स के आगे कुछ लिखा नहीं है, इस एक्स के आगे कुछ नहीं लिखा है तो इसके आगे हम लोग वन मान लेंगे। अब देखिए यहाँ पे वन है, यहाँ पे टू है, तो पहले वाले कॉलम में वन और टू रख देंगे, ठीक है, जो कि एक्स का कॉलम था। फिर देखिए वाई के आगे यहाँ टू है, यहाँ पे थ्री है, तो यहाँ पे टू रख देंगे और यहाँ पे थ्री रख देंगे। ओके, अब मैं इन दोनों एक्स वाई को हटा दूंगा, काम हो गया इन दोनों का। अब ये जो मैट्रिक्स बना है ए है ना, इसका determinant निकाल लीजिए। ये जो मैट्रिक्स ए बना है इसका determinant निकाल लीजिए। ठीक है, थ्री वन ज़ा थ्री, बीच में माइनस टू टू ज़ा फोर है ना, इस वन को थ्री मल्टीप्लाई करते हैं, फिर बीच में माइनस साइन लगाते हैं, इस टू को टू मल्टीप्लाई करते हैं, फोर आता है, थ्री में से फोर घटाइए माइनस वन आएगा। डिटर्मिनेंट ऑफ ए कितना आया, माइनस वन आया। ये मैं कह सकता हूं क्या कि डिटर्मिनेंट ऑफ ए जो है वो जीरो नहीं है, माइनस वन है ना, जीरो थोड़ी ना है। तो जब जीरो नहीं आएगा, जब जीरो नहीं आएगा तो हम लोग कहेंगे कि ये जो सिस्टम ऑफ इक्वेशन है वो consistent है, consistent है। जब जीरो नहीं आएगा तब, जीरो आएगा तब क्या करेंगे वो हम लोग क्वेश्चन में देखा जाएगा। ठीक है, अभी के लिए याद रखिए, अगर डिटर्मिनेंट ऑफ ए जीरो नहीं आया तब कह देंगे कि consistent है, consistent है। लेकिन जब जीरो आ जाएगा तब ये मत बोलिएगा कि inconsistent है, तब ये नहीं बोलना है कि inconsistent है, वहां पे और भी चेकिंग करेंगे, वो मैं आपको सिखाऊंगा इस वीडियो में। ठीक है, पूरा देखिएगा। जीरो जब नहीं आया तो consistent, लेकिन जब जीरो आएगा तब inconsistent नहीं बोलना है, वहां पे हम लोग और भी चेकिंग करेंगे। क्या करेंगे, चेकिंग करेंगे। मैं वो चेकिंग आपको आने वाले कुछ समय में बताऊंगा। ठीक है, पहला क्वेश्चन सॉल्व हो गया है। दूसरा क्वेश्चन देखिए, इस एक्स के आगे वन है, इस वाई के आगे वन है, ऐसा हम लोग मान सकते हैं। फिर हम लोग ए मैट्रिक्स बनाएंगे। कैसे बनाते हैं, बहुत ही सिंपल है।
इस टू और इस वन को लिख देंगे, टू और वन पहले कॉलम में। अब देखिए इस y के आगे कुछ नहीं है, नहीं वन है, लेकिन यहाँ पे माइनस वन आ रहा है, तो माइनस वन और यहाँ पे वन, ठीक है। तो ये जो मैट्रिक्स बना है इसका determinant निकालिए, देखिए क्या आ रहा है। Determinant निकाल लीजिएगा, आपका आंसर आएगा थ्री, ठीक है। Determinant निकालना मैं नहीं सिखाऊंगा इस वीडियो में, क्योंकि मैंने वो ऑलरेडी फर्स्ट वीडियो में सिखा दिया है। Determinant जो है ए का वो जीरो नहीं आया है ना, जीरो नहीं आया यानी consistent है, थ्री आया ना, तो ये consistent है। दूसरा क्वेश्चन भी सॉल्व हो गया। तीसरा क्वेश्चन आइए, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, यहाँ पे determinant हो सकता है जीरो आए, इसके आगे वन है। यहाँ पे हम लोग पहले ए मैट्रिक्स बनाएंगे, ठीक है, देखिएगा ध्यान से। पहला वाला कॉलम एक्स का होता है, दूसरा वाई का होता है, तो यहाँ पे वन है, यहाँ पे टू है, तो यहाँ पे वन और टू लिख देंगे। यहाँ पे थ्री है, यहाँ पे सिक्स है, यहाँ पे थ्री और सिक्स लिख देंगे। यहाँ तक तो कोई दिक्कत नहीं होगा। उसके बाद ए का determinant निकालिए, जब आप determinant निकालेंगे तो आपको जीरो मिलेगा। तो determinant ए का इस बार जीरो आ गया, यानी हमें और भी चेकिंग करनी है, ठीक है, हमें और भी चेकिंग करनी है, ओके। अब देखिएगा जब ए का determinant जीरो आ जाएगा ना, उस केस में क्या करेंगे देखिएगा बहुत ध्यान से। हम लोग दो और मैट्रिक्स बनाएंगे, ए एक्स बनाएंगे और एक ए वाई बनाएंगे, दो और बनाएंगे, ए एक्स और ए वाई, ठीक है। यहाँ पे मैं लिख रहा हूं एक्स, यहाँ पे लिख रहा हूं वाई, यहाँ पे लिख रहा हूं एक्स, यहाँ पे वाई। अब देखिएगा यही क्रूशियल स्टेप है। ए एक्स है ना, ए एक्स है, तो ये जो वन टू लिखा है ए वाले मैट्रिक्स में, इस ए वाले मैट्रिक्स में ये वन टू थ्री सिक्स लिखा है, ओके। एक काम कर रहा हूं मैं ये सर्कल्स मिटा दे रहा हूं, ठीक है। मैं इस वन थ्री टू सिक्स को लिख दे रहा हूं, वन थ्री टू सिक्स। अभी काम कंप्लीट नहीं हुआ है। ए एक्स बोल रहा है, ए एक्स, तो ये जो पहला वाला एक्स वाला कॉलम था ना, इसे मिटा के लिख दीजिए, ये जो फाइव और एट है उनको। जब ए एक्स बोलेगा तो आपको एक्स वाले कॉलम को हटाकर फाइव और एट लिख देना है। अब फिर से लिखिए one three two six A Y में, वन थ्री टू सिक्स, ठीक है। अब क्योंकि ए वाई आ रहा है, इसका मतलब आपको वाई वाला कॉलम मिटाना है, तो वाई वाला कॉलम मिटा देंगे और क्या लिखेंगे, फाइव और एट, ठीक है। अब इस ए एक्स का determinant निकालिए, ए एक्स का, ठीक है, determinant निकाल लीजिएगा आप लोग, ठीक है। यहाँ पे टू नहीं होगा, यहाँ पे थ्री होगा, गलती से टू लिखा गया था, थ्री होगा, ठीक है। तो जब इसका determinant निकालेंगे तो आपका आंसर आएगा सिक्स। जब ए वाई का determinant निकालेंगे तो आपका आंसर आएगा माइनस टू। आप देख सकते हैं ना तो ये जीरो के इक्वल है, ना ही ये जीरो के इक्वल है। इस केस में अगर या तो ये जीरो के इक्वल ना हो या तो ये जीरो के इक्वल ना हो, दोनों में से कोई भी अगर एक जीरो नहीं है, मैं लिख दे रहा हूं यहाँ पे, if either if either determinant of AX is not equal to 0 or determinant of AY is not equal to 0, this will imply system is system is inconsistent, inconsistent. Okay, आपको यानी AX निकालना है determinant और AY का determinant निकालना है। अगर दोनों में से कोई भी एक, हालांकि यहाँ पे तो दोनों ही जीरो नहीं आ रहे हैं, लेकिन अगर दोनों में से कोई भी एक अगर जीरो नहीं है तो सिस्टम inconsistent हो जाएगा। लेकिन if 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 both AX का determinant एंड AY का determinant are zero, यानी अगर दोनों जीरो हो गए, दोनों जीरो हो गए तो सिस्टम जो है वो consistent होगा। याद रखिएगा, सिस्टम is consistent, दोनों अगर जीरो हो गए तब। ओके, तो ये है स्टेप। तो क्योंकि यहाँ पे दोनों ही जीरो नहीं आ रहे हैं तो ये सिस्टम क्या होगा, inconsistent होगा। ओके, अगला क्वेश्चन। अब इस थ्री क्रॉस थ्री वाले सिस्टम ऑफ इक्वेशन में हमें चेक करना है कि consistent है कि नहीं है। तो सिमिलर मेथड, पहले ए बनाएंगे। ए कैसे बनाएंगे, यहाँ पे इस बार तीन कॉलम आएंगे, एक्स वाई और जेड। तो इस एक्स के आगे वन है, इस एक्स वाई के आगे वन है, इस जेड के आगे वन है, तो वन टू और ए, वन टू और ए। फिर यहाँ पे वन है तो यहाँ पे वन, फिर थ्री है थ्री, फिर ए है तो ए, फिर यहाँ पे वन है तो यहाँ पे वन, यहाँ पे टू है तो यहाँ पे टू। अब देखिए टू ए है तो टू ए लिखेंगे, ठीक है। अब इस ए वाले मैट्रिक्स का आप लोग determinant निकाल लीजिएगा। Determinant आप लोग निकालना सीख चुके होंगे अब तक, ठीक है। इस ए मैट्रिक्स का जब आप लोग determinant निकालेंगे ना तो स्मॉल ए आएगा, निकाल के चेक कर लीजिएगा, ठीक है। निकाल के आप लोग चेक कर लीजिएगा कि इस स्मॉल ए का जो, सॉरी कैपिटल ए का जो determinant है वो स्मॉल ए आएगा। तो स्मॉल ए तो जीरो नहीं ना है, और जब जीरो नहीं आता है determinant तो हम लोग क्या कहते हैं, consistent कहते हैं। बात समझ आई?
जब ए का डिटर्मिनेंट जीरो नहीं आता है तब consistent कहते हैं, याद रखिएगा। तो हमेशा सबसे पहले ए का डिटर्मिनेंट निकाला करिए, अगर वो जीरो नहीं आया तो सीधे सीधे consistent, लेकिन जब जीरो आ जाएगा तो और भी चेकिंग करेंगे, ठीक है, वो मैंने आपको बताया था। फिफ्थ क्वेश्चन पे आइए। फिफ्थ क्वेश्चन में देखिए, ये पहले बात स्टैंडर्ड फॉर्म में नहीं है, इसे स्टैंडर्ड फॉर्म में बनाएंगे। क्यों स्टैंडर्ड फॉर्म में नहीं है आपको समझ में आ जाएगा। पहले थ्री एक्स है, मैं थ्री एक्स लिख रहा हूँ, फिर माइनस वाई है तो मैं इसे माइनस वन वाई लिख दे रहा हूँ, फिर माइनस टू जेड है तो minus two z is equal to two, फिर टू आई है, जेड है, एक्स नहीं है, एक्स नहीं है तो मैं जीरो एक्स लिखूंगा, फिर two i plus two i, फिर माइनस जेड है तो यानी minus one z is equal to minus one, फिर देखिए थ्री एक्स है तो मैं थ्री एक्स लिखूंगा, फिर फाइव वाई है लेकिन आगे माइनस है तो माइनस फाइव वाई, जेड नहीं है, नहीं है जेड तो zero z is equal to three. यहाँ तक तो कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। तो हम लोग यहाँ पे ए मैट्रिक्स बनाएंगे, ठीक है, ए मैट्रिक्स बनाइए। ए मैट्रिक्स बनाएंगे तो थ्री जीरो थ्री आएगा, थ्री जीरो थ्री पहले वाले कॉलम में। फिर देखिए माइनस वन है, माइनस वन, फिर टू है तो टू, फिर देखिए माइनस फाइव है तो माइनस फाइव, फिर देखिए माइनस टू है, माइनस टू, फिर देखिए माइनस वन है तो माइनस वन, फिर देखिए जीरो है, जीरो, ठीक है। यहाँ तक तो कोई दिक्कत नहीं ना, कोफिशिएंट को मैंने लिखा है बस, ठीक है। यहाँ पे जीरो मिट गया था गलती से, मैं लिख दे रहा हूँ उसे। अब इस ए मैट्रिक्स का आप लोग डिटर्मिनेंट निकाल सकते हैं। जब ए मैट्रिक्स का आप लोग जब डिटर्मिनेंट निकालेंगे तो जीरो आएगा, चेक कर लीजिएगा आप लोग निकाल के। अब मैंने बताया था अगर जीरो आया तो फिर आपको और भी चेकिंग करनी है। और चेकिंग क्या करेंगे हम लोग, यहाँ पे ए एक्स निकालेंगे, फिर ए वाई निकालेंगे, फिर ए जेड भी निकालेंगे। अब आप लोग कह रहे होंगे ए जेड क्यों निकालेंगे भाई? अरे भाई इससे पहले दो ही वेरिएबल थे, लेकिन इस बार तीन वेरिएबल हैं, X Y Z, X Y Z three variable हैं, तीन वेरिएबल हैं, तो ऐसे तीन मैट्रिसेस बनाने होंगे, ठीक है। कॉन्सेप्ट वही रहेगा। पहले मैंने नॉर्मल फॉर्म में कन्वर्ट किया, फिर मैंने मैट्रिक्स ए बनाया, मैट्रिक्स ए का डिटर्मिनेंट निकाला तो जीरो आया, और जब जीरो आ जाता है तो हम लोग ए एक्स, ए वाई और ए जेड भी निकालते हैं, मैंने आपको बताया था अभी। अब जब ये आप बना लेंगे तो ये three zero three minus one two minus five ये सब सब में भर दीजिए, three zero three minus one two minus five minus two minus one zero सब में भर दीजिए, three zero three minus one two minus five minus two minus one zero, three zero three minus one two minus five minus two minus one zero, ठीक है। यहाँ तक तो कोई दिक्कत नहीं।
अब देखिएगा, क्योंकि यहाँ पे x की बात हो रही है तो आपको पहला वाला कॉलम मिटाना होगा। यहाँ y की बात हो रही है तो दूसरा वाला कॉलम मिटाना होगा। यहाँ z की बात हो रही है तो तीसरा कॉलम मिटाना होगा। तीनों कॉलम में रखेंगे क्या? यही टू माइनस वन और थ्री, टू माइनस वन और थ्री, यहाँ पे भी टू माइनस वन और थ्री, टू माइनस वन और थ्री। स्टेप समझ में आ रहा है आपको? अब इस मैट्रिक्स का determinant निकाल लीजिए। ए एक्स का जब आप लोग determinant निकालेंगे तो क्या आएगा? थर्टी फाइव, जो कि जीरो नहीं है। ए वाई का determinant निकालेंगे तो आपका आंसर आएगा माइनस थ्री, ये भी जीरो नहीं है। ए जेड का जब आप लोग determinant निकालेंगे तो क्या आएगा? माइनस सिक्स, ये भी जीरो नहीं है। तो तीनों ही जीरो नहीं है। हालांकि मैंने बताया था अगर कोई भी एक जीरो नहीं आया तो आप तुरंत बोल दीजिएगा inconsistent. ठीक है, ये है मेथड। कोई भी अगर एक नॉन जीरो है इनमें से, इन तीनों में से अगर कोई भी एक नॉन जीरो है यानी जीरो नहीं है तो inconsistent बोल दीजिएगा। लेकिन अगर तीनों के तीनों जीरो हो गए तो consistent बोलना पड़ेगा। ठीक है, समझ में आ गया? छठा क्वेश्चन आइए। छठा क्वेश्चन क्या है? फाइव एक्स माइनस वाई है, तो यहाँ पे वन लगा दीजिए। ठीक है, और कहीं तो है नहीं ऐसा। फिर से ए मैट्रिक्स निकालेंगे, सिंपल है ना, बहुत ही सिंपल है। फाइव टू फाइव, ठीक है, तो यहाँ पे आ जाएगा फाइव टू फाइव, ओके। फिर देखिए माइनस वन है, फिर थ्री है, फिर माइनस टू है। पहले माइनस वन थ्री, फिर minus two, minus one three minus two, okay. फिर फोर फाइव सिक्स है, फोर फाइव सिक्स। अब इस मैट्रिक्स का determinant निकाल लीजिएगा आप लोग। निकालेंगे तो आपका आंसर आएगा फिफ्टी वन, जो कि जीरो नहीं है। और जैसे ही determinant जीरो के इक्वल नहीं आया पहले वाले केस में, तुरंत बोल दीजिए consistent है। ओके, क्लियर है? अगला क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है solve the system of linear equation using matrix method. यानी अब हमें एक्स और वाई की वैल्यू निकालनी है, यानी सॉल्व करना है। ओके, कैसे सॉल्व करते हैं मैं आपको बता रहा हूं। पहले भाई ए मैट्रिक्स बनाते हैं। ए मैट्रिक्स में भाई कोएफिशिएंट लिखते हैं, जो जैसे अभी लिख रहे थे, फाइव और सेवन, यहाँ पे फाइव और सेवन आ जाएगा। फिर टू और थ्री, टू और थ्री आ जाएगा। ओके, अब देखिएगा उसके बाद हम लोग एक और मैट्रिक्स बनाएंगे कैपिटल एक्स। इसमें वेरिएबल्स हो रखते हैं, कितने वेरिएबल हैं? दो ही ना, एक्स और वाई। फिर एक और मैट्रिक्स बनाते हैं, उसका नाम बी रखते हैं। इसमें पता क्या रखते हैं, ये फोर और फाइव, राइट हैंड वाले फोर और फाइव, इसे मैंने रख दिया। ठीक है, बात समझ आ रही है आपको क्या करना है? पहले ए मैट्रिक्स बनाना है जैसे बनाते थे ऑलरेडी, फिर एक्स बनाना है, इसमें वेरिएबल्स को रखना है एक्स और वाई, फिर एक बी बनाना है, बी में ये फोर और फाइव रखना है। ठीक है, ऐसे ही। ठीक है, अब देखिए हमें x और y की वैल्यू फाइंड करनी है, है ना। X और y की वैल्यू फाइंड करनी है, यानी मैं कह सकता हूं इस x की वैल्यू फाइंड करनी है, तो x का वैल्यू फाइंड करने का एक फॉर्मूला होता है, मैं आपके सामने वो लिख दे रहा हूं फॉर्मूला। फॉर्मूला होता है x is equal to A inverse B, यानी आपको इस बार इस वाले मैट्रिक्स का इनवर्स निकालना पड़ेगा। और इनवर्स निकालना मैं इस वीडियो में नहीं सिखाऊंगा क्योंकि मैंने ये पिछले वीडियो में सिखा दिया है। अगर मैं इस वाले एक्सरसाइज में हर एक का इनवर्स निकालना सिखाया तो कम से कम इस वीडियो को बनाने में मुझे तीन घंटा और लगेगा, मतलब ये वीडियो चार घंटे का हो जाएगा। ठीक है, तो इनवर्स निकालना मैं नहीं सिखाऊंगा। हालांकि ये टू क्रॉस टू मैट्रिक्स है तो इसका इनवर्स निकालने का एक ट्रिक होता है, मैं ट्रिक आपको बता दे रहा हूं, लेकिन ये ट्रिक बस टू क्रॉस टू के लिए ही एप्लीकेबल है, याद रखिएगा। थ्री क्रॉस थ्री पे नहीं अप्लाई करिएगा, पहले ही मैं आपको वार्निंग दे दे रहा हूं। ट्रिक कहता है ए इनवर्स अगर आपको निकालना है तो सबसे पहले वन लिखिए, डिवाइड का साइन लगाइए, उसके बाद इस मैट्रिक्स का डिटर्मिनेंट लिख दीजिए। इस मैट्रिक्स का डिटर्मिनेंट आएगा वन, निकाल के आप लोग चेक कर लीजिएगा। फिर ऐसे मैट्रिक्स का ब्रैकेट बनाइए। अब देखिएगा ये जो फाइव और थ्री लिखा है ना, इसको उल्टा कर दीजिए, यानी थ्री और फाइव कर दीजिए उल्टा। पहले फाइव थ्री था तो अब थ्री फाइव हो गया, पहले फाइव थ्री था अब थ्री फाइव हो गया, उल्टा करना है। इस टू और सेवन को एज इट इज लिखिए, टू और सेवन, लेकिन इनके आगे माइनस साइन लगा देना है। बात समझ आ रही है? इस टू और सेवन को ऐसे ही लिखकर आगे माइनस साइन लगा देना है, ये आपका इनवर्स हो गया, सिंपल, तुरंत निकल आएगा। अच्छा देखिए ये वन बाई वन है ना, तो वन बाई वन मतलब वन नहीं होता, तो लिखने की क्या जरूरत है, मत लिखिए। ये आपका फाइनली इनवर्स आएगा। ओके, अब हम यहाँ पे वैल्यू पुट कर देंगे, आंसर आ जाएगा। तो ये हो जाएगा x is equal to A inverse मतलब three minus two minus seven five, ये इनवर्स। फिर b की वैल्यू रखेंगे, b की वैल्यू थी फोर फाइव, यानी अब हमें इन दोनों मैट्रिसेस को आपस में मल्टीप्लाई करना है। तो मैं मल्टीप्लिकेशन सिखा दे रहा हूँ फिलहाल, अगले वाले क्वेश्चन में नहीं बताऊंगा। तो ये जो पहला वाला रो है ना, ये पहले वाले कॉलम से मल्टीप्लाई होगा, पहला वाला रो पहले वाले कॉलम से, ठीक है। तो देखिएगा कैसे मल्टीप्लाई होगा। ये पहला रो है, ये पहला कॉलम है, तो इन दोनों को आपस में मल्टीप्लाई करना है। तो थ्री फोर में मल्टीप्लाई होगा तो क्या आएगा ट्वेल्व, फिर ये माइनस टू फाइव में मल्टीप्लाई होगा तो माइनस टेन आएगा, ठीक है। अब मैं इस चीज को मिटा दे रहा हूं।
तो मैंने पहले वाले रो को पहले वाले कॉलम से मल्टीप्लाई कर दिया। अब इस वाले रो की भी तो बारी है, इस वाले रो को मैं इस वाले कॉलम से मल्टीप्लाई करूँगा, ठीक है, यानी ये वाला रो इस वाले कॉलम से मल्टीप्लाई होगा। तो माइनस सेवन फोर ज़ा माइनस ट्वेंटी एट, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, तो प्लस ट्वेंटी फाइव। बात समझ आ रही है आपको? इस लाइन को मैं मिटा दे रहा हूँ, अब आपको आ गया होगा मल्टीप्लाई करना, ठीक है। तो घटा लीजिए, x is equal to क्या मिलेगा हमें, टू माइनस थ्री, माइनस करने के बाद x की वैल्यू क्या थी, x और y, यहाँ पे मैं लिख दूँगा x और y, यहाँ पे लिख दूँगा टू और माइनस थ्री। क्लियरली दिख रहा है मुझे x की वैल्यू है टू, y की वैल्यू है माइनस थ्री, यही हमारा आंसर है, ठीक है, यही हमारा क्या है, आंसर है। तो बात समझ आ रहा है आपको? पहले a बनाना है, फिर x बनाना है, फिर b बनाना है, फिर ये फॉर्मूला यूज करना है, यानी a इनवर्स निकालना ही पड़ेगा। A इनवर्स मैंने ट्रिक से निकाल दिया, ठीक है, नॉर्मल तरीके से मैं नहीं बताऊँगा क्योंकि वीडियो बहुत लंबा बन जाएगा अदरवाइज। तो a इनवर्स की मैंने वैल्यू पुट की, फिर b की वैल्यू पुट की, दोनों को मल्टीप्लाई किया तो ये आया। फिर मैंने ये लिखा, फिर x की वैल्यू मैंने पुट कर दी तो x की वैल्यू टू आ गई, y की वैल्यू माइनस थ्री आ गई। सिंपल है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये भी आसान है, लेकिन इस y के आगे कुछ नहीं लिखा है तो वन लिख लीजिए, तब आसान लगेगा। फिर से भाई a बनाना है, तो आई थिंक अब तो आपको a बनाना आ गया होगा, टू थ्री माइनस वन और फोर, ये आएगा आपका a। फिर आपको x लिखना है, x मतलब small x small y, variable matrix. फिर आपको b लिखना है, b मतलब माइनस टू और थ्री, ठीक। तो a का इनवर्स निकालते ही हैं हम लोग। A इनवर्स निकालेंगे कैसे, पहले वन लिखिए फिर डिटर्मिनेंट, तो डिटर्मिनेंट आएगा इलेवन, ठीक है, निकाल के देख लीजिएगा आप लोग। फिर इस टू और फोर को उल्टा कर देते हैं तो फोर और टू हो जाएगा। फिर इस माइनस वन के आगे माइनस लगाएँगे तो प्लस वन हो जाएगा, इस थ्री के आगे माइनस साइन लगाएँगे तो माइनस थ्री हो जाएगा। ये आपका इनवर्स आ जाएगा ट्रिक की मदद से, ठीक है। अब फॉर्मूला क्या होता है, x is equal to A inverse B, तो x is equal to A inverse मतलब ये, यानी one by eleven, four minus three plus one two. फिर b का वैल्यू, b का वैल्यू था माइनस टू और थ्री, ठीक है। तो इन दोनों मैट्रिसेस को हमें मल्टीप्लाई करना होगा, वन बाई इलेवन को बाहर ही रखने रहने दीजिएगा, ठीक है। तो ये x is equal to जाएगा वन बाई इलेवन, जब आप ये मल्टीप्लाई कर लेंगे तो आपका आंसर आएगा माइनस फाइव और ट्वेल्व, ठीक है। मल्टीप्लाई करना अब मैं नहीं सिखाऊंगा क्योंकि ये सब मैंने ऑलरेडी पिछले वीडियोस में सिखा दिया है, ठीक है। वन बाई इलेवन अंदर मल्टीप्लाई कर दीजिए, ये जाएगा minus five by eleven, twelve by eleven, ठीक। एक्स की वैल्यू क्या थी, स्मॉल एक्स स्मॉल वाई, ठीक। ये हो जाएगा minus five by eleven, twelve by eleven. बस कंपेयर ही तो करना है। यहाँ से एक्स की वैल्यू क्या आएगी, minus five by eleven, Y की वैल्यू क्या आएगी, ट्वेल्व बाई इलेवन, आंसर हो जाएगा ये, ठीक है। नोट कर लीजिए। नाइन्थ क्वेश्चन भी इसी तरह लगेगा। सबसे पहले हमें ए बनाना होगा, ए बनाइए, क्या आएगा आपका, फोर थ्री माइनस थ्री और माइनस फाइव, बना लीजिएगा आप लोग। फिर कैपिटल एक्स बनाइए, ये आएगा आपका स्मॉल एक्स स्मॉल वाई। फिर बी बनाइए, बी मतलब थ्री और सेवन, ठीक। ए इनवर्स निकाल लीजिए, मैं यहाँ पे निकाल दे रहा हूँ। डिटर्मिनेंट निकालेंगे तो आपका आंसर आएगा वन बाई माइनस इलेवन। अब ये नीचे आ रहा है ना माइनस, तो इसे ऊपर कर लीजिए, ठीक है। तो माइनस मैंने ऊपर कर लिया। अब देखिएगा ट्रिक से निकाल रहा हूँ, हालांकि इस फोर और माइनस फाइव को उल्टा करना है तो माइनस फाइव और फोर हो जाएगा। इस माइनस थ्री के आगे माइनस साइन लगाएंगे तो प्लस थ्री, इस थ्री के आगे माइनस साइन लगाएंगे तो माइनस थ्री। ये आपका आ गया इनवर्स। फॉर्मूला क्या था, x is equal to A inverse B, x is equal to A inverse मतलब minus one by eleven, A मतलब minus five minus three three four, ठीक, बी मतलब थ्री और सेवन, ठीक है। यहाँ से एक्स की वैल्यू आएगी minus one by eleven. Matrices को मल्टीप्लाई आप खुद से कर सकते हैं, आपका आंसर आएगा सिक्स और plus nineteen, plus nineteen, okay. करके देख लीजिएगा मल्टीप्लाई, मैंने जल्दी से कर लिया है। अब ये माइनस वन बाई इलेवन अंदर मल्टीप्लाई हो जाएगा, क्या हो जाएगा, minus six by eleven minus nineteen by eleven, okay. X की वैल्यू क्या थी, स्मॉल एक्स स्मॉल वाई, ठीक।
Minus six by eleven minus nineteen by eleven. तो क्लियरली दिख रहा है कि x की वैल्यू क्या आएगी, minus six by eleven, y की वैल्यू क्या आएगी, माइनस नाइनटीन बाई इलेवन। यही हमारा आंसर हो जाएगा। ओके, तो प्रोसेस तो वही है, प्रोसेस में कुछ डिफरेंस आया नहीं है। पहले मैंने ए निकाला, फिर एक्स निकाला, फिर बी निकाला, फॉर्मूला अप्लाई किया, ए इनवर्स निकाल के वैल्यू पुट किया, बी के साथ मल्टीप्लाई किया तो ये आया, फिर सॉल्व किया तो एक्स की वैल्यू आ गई और फिर वाई की वैल्यू आ गई। ओके, टेंथ क्वेश्चन भी सिमिलरली लग जाएगा, ए की वैल्यू आ जाएगी आपकी फाइव थ्री टू टू। ठीक है, आप लोग अपना स्टेप मैच करिएगा, मैं कैलकुलेशन करके नहीं दिखा रहा हूँ, स्टेप मैच करिएगा कि वो मैच कर रहा है कि नहीं। एक्स और वाई, एक्स की वैल्यू, बी की वैल्यू आ जाएगी थ्री और फाइव। ठीक है, ए इनवर्स निकालेंगे, ए इनवर्स निकालेंगे तो आएगा वन बाई फोर। ठीक है, शॉर्टकट से निकाल लीजिएगा आप लोग, टू फाइव माइनस टू और माइनस थ्री। स्टेप मैंने बता दिया आपको शॉर्टकट। ठीक है, फॉर्मूला क्या था, x is equal to A inverse B. ठीक, x is equal to A inverse मतलब one by four, two minus two minus three और फाइव, बी का वैल्यू थ्री और फाइव। ठीक है, ये हो जाएगा x is equal to one by four. दोनों मैट्रिसेस को मल्टीप्लाई कर लीजिएगा आप लोग, आपका आंसर आएगा माइनस फोर सिक्सटीन। ठीक है, ये आपका आंसर आएगा। जब वन बाई फोर को अंदर मल्टीप्लाई कर देंगे तो x is equal to minus one, फिर फोर हो जाएगा, है ना, काट देगा ना फोर, माइनस फोर को वन टाइम और फोर सिक्सटीन को फोर टाइम्स। एक्स की वैल्यू क्या है, small x small y, minus one four. ठीक है, क्लियरली दिख रहा है कि एक्स की वैल्यू माइनस वन होगी, वाई की वैल्यू फोर होगी, यही हमारा आंसर हो जाएगा। ओके, बहुत ही सिंपल है। अब इलेवेंथ क्वेश्चन देखिए, ये पहली बात स्टैंडर्ड फॉर्म में नहीं है, पहले हम लोग इसे स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखेंगे। Two x plus one y plus one z हो जाएगा इज इक्वल टू वन। अरे भाई यहाँ पे वन नहीं था, यहाँ पे वन नहीं था ना, तो मैंने लगा दिया। फिर यहाँ पे एक्स है यानी one x minus two y minus यहाँ पे वन जेड हो जाएगा is equal to three by two को हम लोग वन पॉइंट फाइव लिख सकते हैं। फिर देखिए थ्री वाई फाइव जेड है, जीरो लगाना पड़ेगा एक्स के आगे क्योंकि जीरो सॉरी एक्स नहीं है। फिर थ्री वाई तो प्लस थ्री वाई, फिर minus five z is equal to nine. ठीक, फिर से ए निकालेंगे, तो ये टू वन ज़ीरो, फिर one minus two three, one minus two three, फिर one one sorry one minus one और माइनस फाइव, ठीक। उसके बाद कैपिटल एक्स, कैपिटल एक्स में क्या करते हैं, वेरिएबल, तो तीन वेरिएबल हैं एक्स वाई जेड। फिर बी लिखते हैं, बी मतलब वन, वन पॉइंट फाइव और नाइन, यानी आर एच एस वाले, यानी ये वन, वन पॉइंट फाइव और ये नाइन, ठीक है। अब देखिए इस ए का आपको ए इनवर्स निकालना पड़ेगा और इस बार आप कोई ट्रिक नहीं लगा पाएंगे क्योंकि थ्री क्रॉस थ्री के लिए वो ट्रिक गलत है। तो ए इनवर्स जब आप लोग निकालेंगे तो ये आएगा आपका one by thirty four, thirteen, five, three, eight, minus ten, minus six, one, three, minus five. ये आपका इनवर्स आएगा, निकाल लीजिएगा। मैं निकालूंगा तो बीस तीस मिनट और लगेगा क्योंकि समझा के निकालना रहता है, ठीक है। तो मैं ये मान के चल रहा हूँ कि आपको इनवर्स निकालना आ गया है अभी तक। फॉर्मूला क्या होता है, x is equal to A inverse B, x is equal to क्या आ जाएगा, ए इनवर्स की वैल्यू रखिए one by thirty four, thirteen, five, three, eight, minus ten, minus six, one, three, minus five. Okay, फिर बी की वैल्यू रखना है वन, वन पॉइंट फाइव और नाइन, ठीक है। दो मैट्रिसेस का मल्टीप्लिकेशन है, आप मल्टीप्लिकेशन खुद से कर सकते हैं। ये आ जाएगा, मैं आपको बता दे रहा हूँ, आएगा थर्टी फोर मल्टीप्लाई करने के बाद, फिर आएगा सेवनटीन, फिर आएगा माइनस फिफ्टी वन, जब आप मल्टीप्लाई कर लेंगे तब, ठीक है। अब उसके बाद देखिएगा क्या होगा, ठीक है, ये हो जाएगा एक्स is equal to, ये जो वन बाई थर्टी फोर है, ये वन बाई थर्टी फोर इन तीनों में मल्टीप्लाई होगा ना, क्या हो जाएगा, ऐसे हो जाएगा क्या, thirty four by thirty four, seventeen by thirty four, minus fifty one by thirty four, और ये चीजें कैंसिल होके आएंगी आपकी, x is equal to one, one by two, minus three by two, ठीक है। काट उट के देख लीजिएगा, सेवनटीन के टेबल से कटेगा हर चीज। एक्स की वैल्यू क्या थी, एक्स वाई जेड, फिर यहाँ पे वन, वन बाई टू और माइनस थ्री बाई टू, ठीक है। तो क्लियरली दिख रहा है भाई x की वैल्यू वन है, y की वैल्यू वन बाई टू है, z की वैल्यू माइनस थ्री बाई टू है, यही हमारा आंसर है। बहुत ईजी है, नोट कर लीजिए। ट्वेल्थ क्वेश्चन में हमें इस मैट्रिक्स का इनवर्स निकालना है, तो यहाँ पे वन लिख लीजिए, यहाँ पे वन, यहाँ पे वन, यहाँ पे वन और इन तीनों के आगे वन, ठीक। ये बनाइए वन, देखिए ध्यान से, यहाँ पे वन है, फिर टू है, फिर वन है, तो वन टू वन, फिर माइनस वन, फिर वन, फिर देखिए ध्यान से यहाँ पे वन है, कोफिशिएंट लिखना है, फिर यहाँ पे वन, माइनस थ्री, फिर यहाँ पे वन है, ठीक है। खाली कोफिशिएंट, वेरिएबल मत उतार दीजिएगा। इसके बाद x बनाएंगे, capital X, X Y Z, फिर b बनाएंगे फोर जीरो टू, अरे राइट हैंड साइड वाले ना, यानी ये फोर, ये जीरो, ये टू, ठीक है। अब इस मैट्रिक्स का इनवर्स निकाल लेंगे, क्योंकि इनवर्स निकालने की जरूरत पड़ती है हमें। ए इनवर्स जब आप निकालेंगे तो आपका आंसर आएगा one by ten, four minus five one, two zero minus two, two five three, ठीक। ये आपका इनवर्स आएगा। फॉर्मूला क्या है, x is equal to A inverse B, value put कर रहा हूं मैं, x is equal to A inverse मतलब one by ten, four minus five one, two zero minus two, two five three, ठीक। फिर b की वैल्यू रखेंगे, क्या थी भाई b की वैल्यू, फोर जीरो टू ना, मल्टीप्लाई कर लीजिएगा आप लोग, मल्टीप्लाई करेंगे तो आएगा वन बाई टेन, अंदर आपका आएगा ट्वेंटी माइनस टेन और टेन, ठीक है। इसके बाद जब आप अंदर टेन मल्टीप्लाई करेंगे, सॉरी वन बाई टेन, तो सोचिए क्या आएगा, है ना, ये हो जाएगा कैपिटल एक्स इज इक्वल टू, जब ये one by ten, one by ten जब अंदर मल्टीप्लाई होगा तो सबको डिवाइड कर देगा, वन बाई टेन है ना इसलिए, तो ये आएगा टू माइनस वन और वन, ओके। डिवाइड करने के बाद एक्स की वैल्यू रख दीजिए, एक्स वाई जेड, टू माइनस वन और वन, एक्स की वैल्यू टू आ गई, वाई की वैल्यू माइनस वन, जेड की वैल्यू वन। आप लोग अपने स्टेप मैच कर लीजिएगा, कैलकुलेशन आपके भरोसे है, ठीक है, नोट कर लीजिए। थर्टीन क्वेश्चन पे आते हैं, ये भी स्टैंडर्ड फॉर्म में नहीं है, तो इस एक्स के आगे वन, इस जेड के आगे वन, इस वाई के आगे वन, ओके। ए की वैल्यू लिखेंगे, क्लियरली देख सकते हैं यहाँ पे टू है, यहाँ पे वन है, यहाँ पे थ्री है, तो जाएगा टू वन थ्री। फिर देखिए थ्री है, माइनस टू है, फिर माइनस वन है, थ्री माइनस टू है माइनस वन। फिर देखिए थ्री है, फिर वन है, फिर माइनस टू है, थ्री है, वन है, माइनस टू है, ठीक है। अब कैपिटल एक्स बनाएंगे, ये आएगा एक्स, ये वाई, ये जेड। फिर बी आएगा, बी मतलब फाइव माइनस फोर और थ्री, ठीक। अब हम लोग ए इनवर्स निकालेंगे, ठीक है। तो आपका ए इनवर्स आएगा one by forty, five three nine, five minus thirteen, one, five eleven seven, five eleven minus seven, ठीक है। ये आपका इनवर्स आएगा। फॉर्मूला क्या था, x equal to A inverse B, ये जाएगा x equal to A inverse मतलब वन बाई फोर्टी, ठीक, five five five, three minus thirteen eleven, nine one seven, ठीक। फिर बी लिखेंगे, बी क्या है आपका फाइव माइनस फोर थ्री, मल्टीप्लाई करेंगे तो ये जाएगा x equal to one by forty, multiply करने के बाद आएगा आपका फोर्टी एटी माइनस फोर, करके देख लीजिएगा मल्टीप्लाई, यही आएगा। अगर दूसरा कुछ आ रहा है तो समझिए आपका गलत आंसर आ रहा है, ठीक है। तो जब इस, आ, इस वन बाई फोर्टी को आप इसमें मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका आंसर आएगा x equal to one two minus one. X की वैल्यू पुट करिए, एक्स वाई जेड, ये जाएगा वन टू माइनस वन, x की वैल्यू वन, y की वैल्यू टू, z की वैल्यू माइनस वन, ठीक है, यही हमारा आंसर है। ठीक है, मैं इसे मिटा दे रहा हूं ताकि साफ सुथरा लगे, नोट कर लीजिएगा आप लोग। फोर्टीन क्वेश्चन भी ऐसे सॉल्व करेंगे, यहाँ पे x का आगे वन होगा, यहाँ पे वन होगा, यहाँ पे वन होगा। फिर a बनाएंगे, a मतलब ये one three two one three two, फिर minus one four minus one minus one four minus one, two minus five three two minus five three, फिर x बनाएंगे, एक्स वाई जेड, फिर b लगाएंगे सेवन माइनस फाइव और ट्वेल्व, ठीक है, सेवन माइनस फाइव और ट्वेल्व, ओके, मिटा दे रहा हूं इसे। ए इनवर्स निकालेंगे अब, ए इनवर्स निकालिएगा आप लोग, आपका आंसर आएगा one by four seven one minus three minus nineteen minus one eleven minus eleven minus one seven, ठीक है। फिर फॉर्मूला अप्लाई करेंगे, x is equal to A inverse B, ठीक, तो ये हो जाएगा x is equal to A inverse मतलब one by four seven minus nineteen minus eleven one minus one minus one minus three eleven seven, फिर b वाला रखेंगे तो सेवन माइनस फाइव ट्वेल्व, ठीक, अंदर मल्टीप्लाई कर लेंगे तो देखिए क्या आएगा, वन बाई फोर एट आएगा, फोर आएगा, फिर ट्वेल्व आएगा, जब आप लोग अंदर मल्टीप्लाई करेंगे तब, ठीक है। फिर इस वन बाई फोर को आप लोग अंदर मल्टीप्लाई कर लीजिएगा, ये x की वैल्यू आएगी टू वन थ्री, ठीक है। तो x की वैल्यू क्या थी, x की वैल्यू थी एक्स वाई जेड, फिर टू वन थ्री, तो यहाँ से क्लियरली दिख रहा है कि x की वैल्यू टू आएगी, y की वैल्यू वन आएगी, z की वैल्यू थ्री आएगी, ठीक, ये हमारा आंसर है।
अब फिफ्टींथ क्वेश्चन है, if A is equal to this find A inverse. ठीक है, तो सबसे पहले हमें इस वाले मैट्रिक्स का इनवर्स फाइंड करना होगा। तो इनवर्स मैं आपको निकालना नहीं सिखाऊंगा, ठीक है। इनवर्स मैं डायरेक्ट लिख दे रहा हूं कि ए का इनवर्स आएगा zero minus two minus one one nine five minus two minus twenty three minus thirteen, ये आपका आएगा ए इनवर्स। ओके, अब देखिए इस ए इनवर्स का फायदा क्या है, क्यों बोला है क्वेश्चन में इनवर्स निकालने का, ठीक है। नहीं तो इस क्वेश्चन को आपको टाइम बहुत लग जाएगा सॉल्व करने में, है ना। अगर आप जरा सोचिए इस मैट्रिक्स का ए इनवर्स निकालना है, उसके बाद इसको सॉल्व करें तो बहुत टाइम लग जाएगा। तो कोई तो रीजन होगा ना कि इस वाले मैट्रिक्स का इनवर्स निकालने के लिए बोल रहा है, देखेगा क्या रीजन है। इसको सॉल्व कैसे करते हैं, पहले ए बनाते हैं ना, ए कैसे बनाएंगे, यहाँ वन है, यहाँ वन है, ठीक है। तो two three one, two three one, minus three two one, minus three two one, five minus four minus two, ठीक है, ये आपका ए बन गया। और ध्यान से देखिए ये जो ए बना है वो ये ऊपर वाला ही तो है, two three one, two three one, minus three two one, minus three two one, five minus four minus two, five minus four minus two, ठीक है। इसका मतलब इसका इनवर्स निकालने की कोई जरूरत ही नहीं है, इसका इनवर्स यही होगा, क्योंकि ये और ये सेम है तो दोनों का इनवर्स सेम होगा, ठीक है। यही फायदा है इस क्वेश्चन में, ठीक है। कई लोग होंगे जो ध्यान नहीं देंगे इस छोटी सी बात का और फिर इस वाले मैट्रिक्स का अलग से इनवर्स निकालेंगे और तीस मिनट लग जाएगा उनको इसी सवाल में और उनका क्वेश्चन पेपर छूट जाएगा, ठीक है। तो ये तो बस मैंने ए बनाया है। अब हम लोग कैपिटल एक्स भी बनाते हैं जो कि है एक्स वाई जेड, फिर बी भी बनाते हैं जो कि है इलेवन माइनस फाइव और माइनस थ्री। ए इनवर्स निकालने की जरूरत नहीं है, सीधे फॉर्मूला यूज कर रहा हूँ, X is equal to A inverse B. X is equal to A inverse मतलब zero minus two minus one, one nine five minus two minus twenty three minus thirteen, ठीक है। अब बी की वैल्यू पुट कर देंगे जो कि इलेवन माइनस फाइव और माइनस थ्री, ठीक, मल्टीप्लाई कर लेंगे तो ये एक्स की वैल्यू आएगी वन टू थ्री, ठीक है, जो कि पक्का एक्स वाई जेड के इक्वल होगी। तो एक्स की वैल्यू हो जाएगी वन, वाई की वैल्यू हो जाएगी टू, जेड की वैल्यू हो जाएगी थ्री, यही हमारा आंसर हो जाएगा। इस क्वेश्चन में आपको सीखने के लिए क्या मिला? इस क्वेश्चन में आपको सीखने के लिए क्या मिला कि जो इसका इन्वर्स है वही इसका भी इन्वर्स है, तो अलग से निकालने की जरूरत नहीं है। और ये क्वेश्चन आपके बोर्ड एग्जाम में जरूर आएगा, हो सकता है ये ना आए, इसका वैल्यू बदल जाए, लेकिन इसी टाइप का आएगा। ये मैं 99% श्योर हूँ, पाँच नंबर में आएगा, देखिएगा, ठीक है। तो अच्छे से देख लीजिएगा कि कैसे सॉल्व करना है इसे, ठीक है, जिससे आपका टाइम भी बच जाए। तो सिक्सटीन्थ क्वेश्चन है, the cost of four K G onion, three K G wheat, two K G rice is sixty rupees. फिर बोल रहा है the cost of two K G onion, four K G wheat, six K G rice ninety rupees. Cost of six K G onion, sorry, cost of six K G onion, two K G wheat, three K G rice is seventy rupees. Find the cost of each item per K G by matrix method. Matrix method का आपको इस्तेमाल करके अनियन का कॉस्ट, वीट का कॉस्ट और राइस का कॉस्ट निकालना है। अब कुछ महान लोग कहेंगे कि कॉस्ट तो दिया ही हुआ है साठ, नब्बे और सत्तर, तो उनको मैं बताना चाहूंगा ये कॉस्ट नहीं है, ये टोटल कॉस्ट है। जब कोई व्यक्ति चार किलो प्याज, तीन किलो गेहूं, दो किलो चावल खरीदता है, तब टोटल जो देता है वो साठ रुपए देता है। क्या आपको पता है कि एक केजी अनियन कितने रुपए का है? मतलब एक किलो प्याज कितने का है? नहीं पता है। क्या आपको पता है एक केजी गेहूं कितने का है, वीट कितने का है? नहीं पता है। क्या आपको पता है एक केजी राइस कितने का है? नहीं पता है। तो जो चीजें नहीं पता है उसे हम लोग सपोज करेंगे। तो हम लोग यहाँ पे सपोज करेंगे let one KG wheat is equal to x rupees, one KG, उल्टा कर लीजिए, ये वन के जी अनियन लिख लीजिएगा पहले, क्योंकि पहले अनियन है। वन के जी अनियन, क्योंकि पहले अनियन था। एक किलो प्याज मान लेते हैं कि एक्स रुपीज का है। एक के जी वीट मान लेते हैं वाई रुपीज का है, क्योंकि हमें नहीं पता है कि एक किलो ऑनियन और एक किलो वीट कितने रुपए का है, तो मैंने एक्स और वाई मान लिया। सिमिलरली अगर वन के जी राइस अगर जेड रुपीज का है, तो अब हम लोग इक्वेशन बनाएंगे। ध्यान से देखिएगा इक्वेशन बनाएंगे कैसे, ठीक है। यहाँ पे देखिए लिखा है four K G onion, three K G wheat, two K G rice, total साठ रुपए का पड़ा, ठीक है। इक्वेशन बनाएंगे हम लोग। चार किलो प्याज, तो एक किलो प्याज तो एक्स रुपीज का है, तो चार, चार एक्स के होंगे, प्लस तीन के जी वीट खरीदा, तो एक के जी वीट वाई रुपीज का है, तो तीन के जी थ्री वाई के होंगे, प्लस दो किलो चावल खरीदा है उसने, एक किलो चावल जेड का है, तो दो किलो टू जेड के होंगे, तो ये टोटल कॉस्ट आ जाएगा। टोटल कॉस्ट दिया है कि साठ रुपए लगेंगे। उसी तरह दूसरा इक्वेशन बन जाएगा। फिर कह रहा है दो के जी अनियन, तो two x plus four K G wheat यानी four y plus six K G rice यानी six z is equal to total cost कितना है नाइन्टी, तो is equal to ninety, ठीक। अब देखिएगा फिर कह रहा है सिक्स के जी अनियन यानी सिक्स एक्स, फिर कह रहा है टू के जी वीट यानी टू वाई, फिर कह रहा है थ्री के जी राइस यानी three z is equal to सत्तर रुपए। ये बन गया तीन इक्वेशन। मैं इन सब चीजों को मिटा दे रहा हूं। अब हम लोग इस इक्वेशन को सॉल्व करेंगे तो हमारा आंसर आ जाएगा। कैसे सॉल्व करेंगे? पहले ए बनाएंगे। क्या बनाएंगे? पहले ए बनाएंगे। ए मतलब फोर टू सिक्स, तो मैं लिख रहा हूं फोर टू सिक्स, फिर three four two, three four two, फिर two six eight, sorry two six three, two six three, ठीक है। अब हम लोग एक्स बनाएंगे, एक्स मतलब एक्स वाई जेड। अब हम लोग बी बनाएंगे, बी मतलब सिक्सटी, नाइन्टी और सेवेंटी, है ना, इन्हीं को कहते हैं ना बी। तो ये ए आ गया है, तो हम लोग ए इनवर्स भी निकाल लेंगे। ए इनवर्स कितना आएगा? One by ten, zero minus one two, six zero minus four, minus four two two, okay.
ये आपका इनवर्स आएगा। फॉर्मूला क्या कहता है? फॉर्मूला कहता है x जो है वो ए इनवर्स बी के बराबर होगा। तो यहाँ पे ए इनवर्स की वैल्यू पुट करनी पड़ेगी। तो x बराबर ए इनवर्स मतलब one by ten, zero six minus four, minus one zero two, two minus four two, ठीक है। अब b की बारी, सिक्सटी नाइन्टी सेवेंटी, ओके। अब इन दोनों मैट्रिसेस को आप लोग मल्टीप्लाई कर लीजिएगा, ये आएगा x is equal to one by ten, ठीक है, अंदर आएगा आपका फिफ्टी एटी एटी, और जब वन बाई टेन से आप डिवाइड कर देंगे ये आएगा आपका फाइव एट एट। तो ये जो x है उसकी वैल्यू थी x y z is equal to five eight eight, तो यहाँ पे x की वैल्यू फाइव आ जाएगी, y की वैल्यू एट, z की वैल्यू एट, ठीक है, फाइव एट एट ये हमारा आंसर हो जाएगा। ओके, तो सारे क्वेश्चन सॉल्व हो गए, है ना। मैंने हर एक क्वेश्चन को स्टेप वाइज सॉल्व कराया है। अगर आपको कोई दिक्कत आ रही है फिर भी तो आप मुझसे कमेंट बॉक्स में अपने डाउट पूछ सकते हैं। कमेंट बॉक्स में अपने डाउट आप पूछ सकते हैं, या फिर आप मेरा टेलीग्राम चैनल भी ज्वाइन कर सकते हैं, वहाँ पे भी आप अपने डाउट पूछ पाएंगे, ठीक है। टेलीग्राम चैनल लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। ये दो जगह आप लोग अपने डाउट पूछ सकते हैं। तो आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में जिसमें हम लोग मिसलेनियस एक्सरसाइज सॉल्व करेंगे। तब तक के लिए गुड बाय।